नमस्कार, स्वागत है आपका roshan roaming के मॉडर्न इंडिया आधुनिक भारत के एपिसोड में। आज हम हैं उस स्थान पर, उस ऐतिहासिक स्थल पर, जहां से ये कह लीजिए जो देश की जो स्वाधीनता की जो लड़ाई थी, जो फ्रीडम फाइटर था, लड़ाई लड़ी गई थी, एक ऐसी घटना के कारण, ऐसी अप्रिय घटना के कारण वो लड़ाई रुक गई थी, जिसका असर पूरे देश में पड़ा, एक राष्ट्रीय स्तर पर पड़ा। और यही कारण रहा कि इस घटना, अप्रिय घटना घटने के बाद वो लड़ाई को रोक दिया गया था। जो स्थान, जो पुलिस थाना सामने देख रहे हैं, ये वही पुलिस थाना है, पुलिस चौकी है, जो कि जिसका स्थान भारत के आधुनिक भारत के इतिहास में या भारत के क्रांतिकारियों की लड़ाई में, देश की स्वाधीनता के प्राप्ति में बहुत भी अड़चन डाली गई, जिसके कारण एक लड़ाई थी वो विराम पड़ गया था। वो स्थान है जिसे चौरी चौरा थाना कहते हैं। और इस देश देश में आज से लगभग सौ साल पहले की बात है, 4 febraury 1922 को एक अप्रिय घटना घटी थी, जिसके कारण जब कुछ लोग आंदोलनकारी जो थे, जो कांग्रेसी जो थे, वो कहीं से आ रहे थे और वो इसी होके गुजर रहे थे। जब जब पुलिस में और उन लोगों में अनबन हुई थी तो पुलिस वालों ने फायरिंग कर दी थी, जिस फायरिंग से लगकर लगभग 4 से 5 लोगों की मृत्यु मौके पर ही हो गई थी। यहीं पुलिस जब गोली लगने के बाद जब लोग आक्रोशित हुए तो उन्होंने आवेश में आकर इस थाने को, जो चौरी चौरा थाना है, उसे आग लगा दी थी। और इस घटना के बाद लगभग 22 पुलिसकर्मी की मौत हो गई थी इसी पुलिस थाने में। और ये कारण रहा कि 12 फरवरी 1922 को महात्मा गाँधी ने वो आंदोलन वापस ले लिया था, जिसके कारण ये परिणाम स्वरूप ये रहा कि जो आंदोलन रहा, जो फ्रीडम फाइटर की लड़ाई थी, उसमें कहीं ना कहीं विराम पड़ गया और देश के लाखों ने करोड़ लोगों की जो उम्मीदें थी कि देश स्वाधीनता प्राप्त कर लेगा, उसमें कहीं ना विराम लग गया था। और ये मुख्य कारण रहा जो लड़ाई लगे कि उन्नीस सौ उन्नीस से जो लड़ी गई थी, लगभग उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ बाईस तक 3 साल लड़ाई लड़ी गई थी, असहयोग आंदोलन था, जिसमें ये माना गया था कि जो भी जो भी भारतीय हैं वो कोई भी विदेशी कंपा कंपनी का सामान हो, अंग्रेजों के बनाए हुआ सामान इस्तेमाल नहीं करेंगे थे। उसका कारण था कि जो जलियांवाला बाग में हुआ था, जिसमें सैकड़ों लोग, हज़ारों लोग मारे गए थे, उससे से नाराज़ होकर ये निर्णय लिया गया था। उसी निर्णय से नाराज़ होकर लोगों ने ये किया और लोगों ने महात्मा गाँधी का साथ भी दिया था। लेकिन परिणाम स्वरूप उस अप्रिय घटना घटी 4 फरवरी 1922 को, जिसे आंदोलन वापस ले लिया गया और करोड़ लोगों की उम्मीदों पर जो एक सपना था कि देश स्वाधीनता प्राप्त कर लेगा, उस पर पानी फिर गया था। और उस लड़ाई में बहुत सारे अप्रिय घटनाएं हुई थी, जिसमें क्रांतिकारियों के मन में ही कहीं ना कहीं एक टीस सी रह गई थी कि जो स्वतंत्रता प्राप्त करने वाले हैं वो हम नहीं कर सके। ये वही थाना देख रहे होंगे, लगभग आज से सैकड़ों साल पुराना है। वहीं आर्किटेक्चर जो होगा अंग्रेजों के समय का ही है। अब पूरा ढांचा बदलता जा रहा है, कुछ नई चीज़ें बनाई गई हैं, लेकिन जो मूल ढांचा है जो आप देख रहे होंगे, ये वाला बाईं ओर जो देख रहे होंगे वो पुराना है और कुछ चीज़ नई है जो बाद में पुनर्निर्माण किए गए होंगे उनके समय का है। और जितने जो सिपाही मारे गए थे, तकरीबन 22 से 23 जो सिपाही मारे मारे गए थे, उनके सम्मान में उन्होंने एक स्मारक भी बनाया था। जो आप उजले रंग का देख रहे होंगे वो स्मारक है जिसमें उन 22 सिपाहियों के नाम दिए गए हैं, उन्हें सम्मान दिया गया है अंग्रेजों की तरफ से।
तो जानते हैं उस जगह के बारे में, देखते हैं वो स्मारक क्या क्या था, कितने लोग थे, उनके नाम क्या क्या थे। यही वही स्मारक है और इसमें जो नाम लिखे गए हैं, तकरीबन जो बाईस सैनिक थे, जिसमें एक सब इंस्पेक्टर भी थे और भी थे, जिनकी हत्या कर दी गई, उन्हें ज़िंदा ही जला दिया गया था, जिसमें लोग मर गए थे।
ये थानेदार थे यहाँ के गुप्तेश्वर सिंह।
और ये सामने देख रहे हैं सब इंस्पेक्टर गुप्तेश्वर सिंह जो हैं कि थाना प्रभारी थे,
और ये हैं इसके बाद।
और ये कांस्टेबल थे मंगरू चौबे,
मत जाओ ऊपर।
constable Rambali Pandey, constable Jagdev Singh, constable Jaggi Singh, चौकीदार धिसई, चौकीदार जकई, चौकीदार कतवारू, ये नाम थे।
ऐसे दिखाते हैं। ये मुस्लिम कर्मचारी हैं थाने
ये सभी थे जो मुस्लिम कांस्टेबल थे, जिनके नाम उर्दू में लिखा हुआ, हालांकि उर्दू मुझे आता नहीं इसलिए मैं नाम नहीं पढ़ पा रहा हूँ।
जिनका उर्दू में लिखा गया है।
इसमें लिखा हुआ है शहीद स्मारक पुलिस कर्मचारी थाना चौरी चौरा गोरखपुर, दिनांक 4 फरवरी 1922 को शहीद हुए थे।
चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस। ये मुस्लिम कर्मचारी हैं जिनका उर्दू में लिखा है।
जिनका नाम उर्दू में उनकी कब्रें यहाँ लगाई गई हैं, जो आप देख रहे होंगे उनके नाम पे कब्रें लगाई गई हैं। और और भी जो नाम है जैसे देख रहे होंगे,
ये एस I A P का मतलब कि S I sub inspector on police Prithvipal Singh.
मतलब जो हम जैसे हमारे मित्र ने बताया, जो एस I A P थे, sub inspector arm police Prithvilal Singh थे, constable Kapil Dev Singh, constable Ram Lakhan Singh, constable Indrasan Singh, constable Kapil Dev Singh, constable Lakhan Singh, constable Vishwaram Yadav और कांस्टेबल रघुवीर सिंह। ये सभी वो नाम थे जो अंग्रेज़ों की तरफ से जो लड़े थे, उनके थे, पुलिस की तरफ से लड़े थे, जिन्हें मार दिया गया था। और यही उनका स्मारक है जो उनके नाम में
ये है स्मारक। ये पुलिस स्मारक है, कोई दिखाता नहीं है इसको।
से आज तक मतलब आम लोग तरफ से दिखाया नहीं जाता है, उन्हीं के नाम में बनाया गया था ये जो देख रहे होंगे। और दूसरा पहलू एक और भी है जो थोड़ी दूर दूर पर है, जहाँ पे लोगों की तरफ से जो आंदोलनकारी थे, जो उनकी हत्या कर दी गई थी, उनके लिए स्मारक बनाया गया है। पहले ये वीडियो देख लीजिए, फिर दूसरा वीडियो ले चलते हैं आपको। जो ये दूसरा स्मारक आप देख रहे होंगे, ये दूसरा स्मारक उनका है, उन आंदोलनकार आंदोलनकारियों का है, जिनकी हत्या पुलिस द्वारा कर दी गई थी, चौरी चौरा के पुलिसों पुलिसों द्वारा, जिसमें कि तीन नागरिकों की हत्या कर दी गई थी, निर्मम हत्या कर लीजिए या कर दीजिए, जो उनके अधिकारों का हनन को दर्शाया गया था, अंग्रेजों द्वारा किया गया था। और जो हमारे सामने जो देख रहे होंगे शिलालेख जैसा लिखा हुआ है, इसमें स्पष्ट पूर्ण वर्णन दिया गया था कि उस दिन हुआ क्या था। आइए जानते हैं, पढ़ते हैं। इसमें लिख रखा है कि मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में महात्मा गांधी ने अहिंसक राज क्रांति के शंखनाद किया था। सन उन्नीस सौ बीस को गोरखपुर में बोले बोले के मैदान में विशाल जनसमूह को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा था कि विदेशी वस्त्रों एवं अंग्रेजी पढ़ाई का बहिष्कार किया जाए और चरखा कात कपड़े बनाकर पहनना शुरू किया जाए तो अंग्रेजों का यह देश छोड़ने पर देर नहीं लगेगी। हमें गुलामी की जंजीर को तोड़ तोड़ देना उतना ही जरूरी जितना सांस लेने में अकेली हवा। गोरखपुर में ऐसा जिला था जिसमें कि कांग्रेस संगठन नीचे के ऊपर तक पूर्ण और मजबूत था। तब ताड़ी, शराब, गांजा एवं विदेशी कपड़े के दुकानों को सत्याग्रह शुरू कर दिया। इसी क्रम में सहजनवा और चौरी चौरा स्थित प्रमुख बाजारों में सत्याग्रह चलाने का निश्चय किया गया। चौरी चौरा उस समय विदेशी कपड़ों के लिए बहुत बड़ा बाजार था, इसलिए स्वाभाविक था कि यहाँ सत्याग्रह काफ़ी गंभीरता और विशिष्ट तैयारी के साथ शुरू किया था। लगातार दो माह तक समाज सेवकों की जत्थे ने विदेशी कपड़ों की दुकानों, ताड़ी एवं शराब की दुकानों पर धरना देते रहे। मुस्लिम पुलिस वाले ने जमींदारों की मदद से सत्याग्रही एवं धुआंधार लाठी बरसाते रहे। रिसाल से घोड़े मंगाए गए, किंतु घोड़ों की टॉपों की कुचलने के जाने पर सत्याग्रहियों ने ना ना तो साहस छोड़ा और ना ही आतंकित हुए। पंडित मोतीलाल नेहरू जो इस क्षेत्र के सत्याग्रह सूत्रधार थे, आदेश दिया था कि बड़े जत्थे के बजाय सत्याग्रह छोटे छोटे जत्थों में भेजे जाए और जब तक एक जत्था पीट जाए दूसरा जत्था आगे बढ़ जाए। यह क्रम दो शनिवार में जो बाजार का दिन था एक तक चला। 4 फरवरी 1922 को तीसरा शनिवार पड़ा था। उसी दिन बड़ी तैयारी के साथ जत्थे निकले थे और यह निश्चय लिया गया था जितना चाहे अत्याचार हो पीछे नहीं हटना जाएगा। उसी दिन एकत्रित लगभग 400 स्वयं सेवकों ने अलग अलग जत्थों को बांटा गया। लोगों के ब्रह्मपुर में स्थित कांग्रेस कार्यालय चौक चौरी चौरा की ओर से प्रस्थान किया गया। चौरी चौरा थाने के सामने पहले जत्थे पहुंचते ही सिपाही, आर्म्ड गार्ड और घुड़सवार चौकीदार उस पर टूट पड़े। अधिक मार खान का के कारण स्वयंसेवक न, न खतरे की सीटी बजाय उससे सुनकर स्वयंसेवक वहां पहुंच गए। पुलिस वालों ने गोलियां चलानी शुरू कर दी। गोली की आवाज़ और घायलों की कराहना मिलजुल के एक असत्य वातावरण की सृष्टि कर दी। उस दिन गोली वर्षा में कई सत्याग्रही मरे और सैकड़ों घायल हुए। अन्य साथियों को मरता देखते स्वयंसेवक भड़क उठा और उनका क्रोध प्रचंड द्वाग्नि के रूप में प्रस्फुटित हो था। पुलिस वालों की गोलियां खत्म हो गई और वे थाने में जा छिपे। पुलिस किसी ने मिट्टी का तेल डालकर थाने में आग लगा दी। देखते ही देखते भीतर बहुत पुलिसकर्मी एवं दरोगा थाना धुधू कर चलने लगा। थोड़ी देर के बाद वहां केवल राख शेष रहा। दरोगा की पत्नी को छोड़कर 30 पुलिसकर्मियों की जान से हाथ धोना पड़ा। गांधी जी ने इस घटना के विचलित होकर सत्याग्रह आंदोलन स्थगित वापस कर दिया। तत्पश्चात राष्ट्रद्रोह के आरोप में माथे पर ली इस क्षेत्र के लोग वर्षों तक नाना प्रकार के कष्ट और सजाएं भुगतते रहे। सोजित ढंग से एक मुकदमा चौरी चौरा के केस के नाम पर सैकड़ों लोगों को चलाया गया, जिसकी भयंकरता का अंदाज इससे लगा सकते हैं कि एक सौ बहत्तर व्यक्तियों को फांसी की सजा दी गई। इन बहत्तर एक सौ बहत्तर में से इक्यावन लोगों को श्री पंडित महात्मा मदन मोहन मालवीय की अपने द्वितीय वकालत द्वारा फांसी की सजाए बजाय उन्नीस व्यक्तियों को 2 जुलाई 1923 को फांसी की सजा पर लटका दिया गया। इन एक सौ बहत्तर में से एक लोग जान बचाने वाले मदन मोहन मालवीय जी हैं, जिनकी सन उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में एक एशिया के सबसे बड़े आवासीय आवासीय विश्वविद्यालय, जिसके आज हम हिंदू विश्वविद्यालय बी एच यू के नाम से जानते हैं, स्थापना की थी। इनका योगदान देश के सर्वोच्च और अद्वितीय रहा। प्रस्तुत स्मारक चौरी चौरा उन पर अमर शहीदों के बलिदान का प्रतीक रहा है। और ये मुख्य स्थान यही रहा, जो देख रहे होंगे अभी क्षेत्र तक सीमित कर दिया हो गया होगा, क्योंकि उस समय सैकड़ों की भीड़ थी, लगभग 400 से 500 का जत्था था जिसमें बताया गया है, उसमें रहे होंगे और पुलिस ने इस पर बर्बरता और क्रूरता का परिचय दिया होगा, जिसमें आक्रोशित लोगों ने उन पर फायरिंग, उनकी हत्या की, उन्हें मार दिया। लगभग तेईस से चौबीस पुलिस वाले मारे भी गए थे, जो कि इतिहास के पन्नों में एक काला के दिन, काला ब्लैक डे के रूप में बताया जाता है। कोई काला दिन था जहाँ पे लोग के अधिकारों की हनन किया गया, उनकी हत्या कर दी गई थी। वो एक लोक अधिकार था, मानव अधिकार की हत्या थी वो, जिसने क्रूरता का परिचय दिया और देश की जो फ्रीडम फाइटर थी उसमें कहीं ना कहीं एक अस्थायी रूप से विराम कर दिया गया था। जो लड़ाई लगभग तीन साल से चल रही थी, वो लड़ाई घंटे भर में समाप्त हो जाना एक आशा, एक उम्मीद को किरण को बुझाने के बराबर समान माना माना जा सकता है। और ऐसा नहीं हुआ। कुछ सालों के बाद पंद्रह अगस्त 1947 को देश आज़ाद हुआ और उनके बलिदान और त्याग को दर्शाया गया और देश स्वाधीनता प्राप्त की।
यह नाम लिखा है।
जो स्थान देख रहे होंगे हमारे दाई दाएं साइड, ये चौरा गांव है, जहाँ की जो जो, जो कांड हुआ था, जहाँ पे पुलिसों ने गोलियाँ चलाई थी, वो चौरा गांव में किया गया था। और अब हमारे बाएं साइड जो देख रहे होंगे स्थान, जो आप रेलवे लाइन देख रहे होंगे, गुमटियाँ देख रहे होंगे, वो चौरी गांव है, जहाँ पर आकर्षित लोगों ने उस थाने को जला दिया था, जिसमें तेईस पुलिस वाले कर्मियों की हत्या कर दी गई थी। इसलिए लोगों को बताने के लिए एक जंक्शन बनाया गया, जो देख रहे हैं, जो देख रहे हैं रास्ता, जो जंक्शन है, इसी बताने के लिए चौरी चौरा का नाम बताया गया था। जो देखते हैं चौरी चौरा, वो दो गाँव के संगम का नाम बताया गया। इसका अपना इतिहास है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल पर बने रहिए। अगर आप भारत के इतिहास से अवगत होना चाहते हैं, उस जगह पर देखना चाहते हैं जहाँ पे देश की बहुत सारी घटनाएँ हुई, ऐतिहासिक घटनाएँ हुई, जहाँ क्रांतिकारी मूवमेंट रहे, देश के महान महान शासकों ने कर्म किया, गौतम बुद्ध की भूमि, महावीर की भूमि रही, उस बारे में जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।